शुरू के चार और बाकी के चार घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इस वक्त मैं धामरा पोर्ट में खड़ा हूँ और यहाँ पे बहुत ही तेज़ बारिश और तेज़ हवाओं ने रुख कर लिया है, जो यह बताने के लिए काफ़ी है कि आने वाले समय में, मतलब अगले से दो से तीन घंटे बाद से ही स्थिति बेकाबू होने वाली है और समंदर में तेज़ लहरें आ रही हैं। जो दो से अगर दो घंटे पहले की मैं बात बताऊं तो यहाँ पे आराम से आप खड़े हो सकते थे, लेकिन अब खड़े होने तक का जो है यहाँ पे आ, स्थिति नहीं है, क्योंकि हवा बहुत तेज निकल बह रही है और विंड स्पीड जो है बढ़कर तकरीबन चालीस से पचास किलोमीटर के आसपास तक हो गया है। तो ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि जैसे जैसे लैंडफॉल का टाइम आएगा विंड स्पीड बढ़ता जाएगा और एक तरीके से कह सकते हैं कि जो लैंडफॉल जब हिट करेगा तो पोर्ट के आसपास एक बहुत बड़ी एक नुकसान की बात हो रही है। इसलिए जो छोटे छोटे घर हैं, अब देखिए मैं एक बार तस्वीर दिखाऊंगा कि ये सब छतें वगैरह सब उड़ना शुरू हो गए हैं और ये जो कच्चे मकान है खास करके उन मकानों की बात बता रहा हूं कि उनकी स्थिति बहुत ही खराब हो रही है। जो पक्के मकान है सिर्फ उन्हीं में लोगों को रहने की इजाज़त दी गई है। तो ये स्थिति उड़ीसा की है और टीवी नाइन भारतवर्ष भद्रक में उस जगह पे धामरा पोर्ट पे मौजूद है जहां पे कि लैंडफॉल की बात हो रही है और तेज हवाएं और तेज बारिश की वजह से सब कुछ यहाँ पे अस्त व्यस्त होता हुआ नजर आ रहा है। एस डी आर एफ की टीम, एन डी आर एफ की टीम, सब लोगों ने डेरा डाला हुआ है, लेकिन इंतजार लैंडफॉल के टकराने के बाद की स्थिति से निपटने का है। पहले सिर्फ और सिर्फ इवैक्यूएशन कराया जा रहा है। जो तस्वीर सामने की आपको नजर आ रही होगी निधि, समंदर में तेज लहरें उठनी शुरू हो गई हैं और काफी तेज लहरें उठ रही हैं। बताया जा रहा है कि ये लहरें अभी और तेज होंगी जैसे जैसे लैंडफॉल का वक्त पास आएगा। तो टीवी नाइन भारतवर्ष आपको उस जगह से दिखा रहा है और बताने की कोशिश कर रहा है कि स्थिति धीरे धीरे कैसे बेकाबू होते जा रही है।
તો દાના વાવાઝોડું ધીમે ધીમે રૌદ્ર સ્વરૂપ ધારણ કરી રહ્યું છે અને હવે આગળ ક્યાં લેન્ડફોલ થવાનું છે એની જાણકારી આપી દઈએ. આજે મધરાતે અથવા તો કાલે વહેલી સવાર સુધીમાં આ વાવાઝોડું છે એ લેન્ડફોલમાં પરિણમી શકે છે. લેન્ડફોલ થવામાં લાગી શકે છે પાંચથી છ કલાકનો સમય, પરંતુ એ પહેલા એ નજીકના જે રાજ્યો છે ત્યાં મોટી અસર થઈ રહી છે. આંધ્રપ્રદેશ હોય કે ઓડિશા હોય, ભીતરકનિકા નેશનલ પાર્ક, ધામરા પોર્ટ પર નજીક પહોંચી શકે છે. લેન્ડફોલ સમયે વાવાઝોડાની ગતિ પ્રતિ કલાકે એકસો વીસ કિલોમીટર રહેવાની પણ શક્યતા અત્યારે સેવાઈ રહી છે. મહત્વપૂર્ણ છે કે લેન્ડફોલ સમયે વરસાદ, પવન અને તોફાન સૌથી વધારે હશે. એ સમય લેન્ડફોલનો હશે કે જ્યારે તોફાન પવનની જે ઝડપ છે એ ખૂબ